नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है भालचंद्र। Brahmandsiddhi Astro में आप सभी का स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे दिनांक 14 अप्रैल 2024 का संपूर्ण राशिफल। उससे पहले आज के दिन का जो पंचांग है उसके बारे में चर्चा करेंगे। आज का जो दिन है रविवार का है, क्रोधिनाम संवत्सर है, सूर्य का उत्तरायण चल रहा है, ग्रीष्म ऋतु है, चैत्र महीने की शुक्ल पक्ष की छठी तिथि है, नक्षत्र आर्द्रा है, योग अतिगंड है। दिन का जो करण है वह तैतिल है और जो रात का करण है वह गर है। आज के दिन का जो गुलिक काल है वह शुरुआत होगा दोपहर तीन बजकर सैंतीस मिनट से लेकर पाँच बजकर बारह मिनट तक और अभिजीत मुहूर्त दोपहर बारह बजकर तीन मिनट से लेकर बारह बजकर इक्यावन मिनट तक का होगा। गुलिक काल और अभिजीत मुहूर्त दिन के शुभ कालावधि कहे जाते हैं। इसमें किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण काम या फिर निर्णय आप ले सकते हो। इसी प्रकार आज के दिन का जो राहु काल है वो शुरुआत होगा शाम पाँच बजकर बारह मिनट से लेकर छह बजकर अड़तालीस मिनट तक और यमगंड काल दोपहर बारह बजकर सत्ताईस मिनट से लेकर दो बजकर दो मिनट तक का होगा। राहु काल और यमगंड काल दिन के अशुभ कालावधि कहे जाते हैं। इसमें किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण काम या फिर निर्णय बिल्कुल भी नहीं लेना। इसी प्रकार आज के दिन का जो चंद्रमा है यह चंद्रमा संपूर्ण दिन मिथुन राशि में भ्रमण करेगा। यह चंद्रमा शनि के साथ त्रिकोण योग करने जा रहा है और शुक्र के साथ केंद्र योग भी करने जा रहा है। यह ग्रह स्थिति सामने रखते हुए बारह राशियों का राशिफल क्या होगा, इस विषय पर अब हम चर्चा करेंगे। तो सबसे पहली राशि है मेष राशि। मेष राशि के तृतीय भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के लाभ भाव में से शनि के साथ यह चंद्रमा त्रिकोण योग करने जा रहा है। आपके व्यय भाव में से शुक्र के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग करने जा रहा है। महत्वपूर्ण दिन है आपके लिए, घूमना फिरना ज्यादा हो सकता है, महत्वपूर्ण काम भी आप हाथ में ले सकते हो। जो भी आपके काम रुके हुए हैं, पूरे नहीं हो रहे हैं कई दिनों से, वो काम आज के दिन आप हाथ में ले सकते हो। कमिटमेंट कर सकते हो, प्रोमिसेस करते हो, डॉक्यूमेंट्स से रिलेटेड जो भी काम है वो आज के दिन कर सकते हो। सिर्फ आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके स्वास्थ्य के बारे में थोड़ा ध्यान देना होगा। दिन आपके लिए शुभ फलदायी साबित होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है वृषभ राशि। वृषभ राशि के द्वितीय भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आपके दशम भाव में स्थित शनि के साथ यह चंद्रमा त्रिकोण योग करने जा रहा है। आपके लाभ भाव में से शुक्र के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग भी करने जा रहा है। महत्वपूर्ण दिन है आपके लिए और शुभ फलदायी भी साबित होगा। जो भी आपका कार्य क्षेत्र है उससे रिलेटेड कुछ अच्छे लाभ आज के दिन आपको मिल सकते हैं। उसी प्रकार मल्टीपल सोर्सेज ऑफ इनकम की संभावना भी काफ़ी अच्छी बन रही है। आपके जो मित्र परिवार है उनमें जो महिला रहेंगे उनके साथ छोटी मोटी बातों को लेकर तकरार हो सकती है, लेकिन दिन आपके लिए शुभ फलदायी साबित होगा।
इसके बाद की जो राशि है वो है मिथुन राशि। मिथुन राशि के मिथुन राशि में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के भाग्य भाव में स्थित शनि के साथ यह चंद्रमा त्रिकोण योग करने जा रहा है। आपके दशम भाव में से शुक्र के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग करने जा रहा है। बहुत ही अच्छा दिन है आपके लिए और शुभ फलदायी भी साबित होगा। आज आपका कॉन्फिडेंस, एनर्जी लेवल काफ़ी अच्छी देखी जाएगी। जो काम आप हाथ में लोगे वो पूरे होते हुए नजर आएंगे। लॉन्ग टर्म में अगर आपको कोई योजना बनानी नहीं है तो आज का जो दिन है आपके लिए शुभ फलदायी साबित होगा। जो भी आपका कार्य क्षेत्र है वहाँ पर के जो लोग हैं उनके साथ छोटी मोटी बातों को लेकर तकरार हो सकती है, लेकिन दिन आपके लिए शुभ फलदायी साबित होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है कर्क राशि। कर्क राशि के व्यय भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आपके अष्टम भाव में स्थित शनि के साथ यह चंद्रमा त्रिकोण योग करने जा रहा है। आपके भाग्य भाव में से शुक्र के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग भी करने जा रहा है। आज का जो दिन है महत्वपूर्ण साबित होगा। घूमना फिरना ज़्यादा हो सकता है, थोड़ा सा फ्रस्ट्रेशन, स्ट्रेस आज आपको आ सकता है। कई जो काम है वो थोड़े रुक कर पूरे हो सकते हैं, लेकिन इजी मनी मिलने की संभावना काफ़ी अच्छी बन रही है। जो भी आपका कार्य क्षेत्र है उससे रिलेटेड किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण निर्णय नहीं लेना। दिन आपके लिए अशुभ फलदायी साबित होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है सिंह राशि। सिंह राशि के लाभ भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के सप्तम भाव में स्थित शनि के साथ यह चंद्रमा त्रिकोण योग करने जा रहा है। आपके सप्तम भाव में, आपके अष्टम भाव में से शुक्र के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग भी करने जा रहा है। काफी महत्वपूर्ण दिन है आपके लिए और शुभ फलदायी भी साबित होगा। खास करके अगर आप विवाहित हो तो आपकी जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके साथ आज आपकी इंटरेक्शन काफ़ी अच्छी देखी जाएगी। कुछ अच्छे लाभ वगैरह भी मिलेंगे। आपके जो मित्र परिवार है उनसे कुछ अच्छी सलाह भी मिल सकती है। थोड़ा सा स्वास्थ्य के बारे में ध्यान देना होगा। दिन आपके लिए शुभ फलदायी साबित होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है कन्या राशि। कन्या राशि के षष्ठ भाव में चंद्रमा का भ्रमण, कन्या राशि के दशम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप के षष्ठ भाव में से शनि के साथ यह चंद्रमा त्रिकोण योग करने जा रहा है। आपके सप्तम भाव में से शुक्र के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग भी करने जा रहा है। जो भी आपका कार्य क्षेत्र है उससे रिलेटेड कुछ महत्वपूर्ण काम आज के दिन होने की संभावना काफ़ी अच्छी बन रही है। लॉन्ग टर्म में अगर आपको कोई बदलाव करने हैं आपके करियर के मामले में या फिर आपके जॉब के बारे में, तो उसके कुछ अच्छे प्रस्ताव आज के दिन आपको मिल सकते हैं। अगर आप विवाहित हो तो आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार उनके साथ छोटे मोटे बातों को लेकर तकरार हो सकती है। दिन आपके लिए शुभ फलदायी साबित होगा।
इसके बाद की जो राशि है वो है तुला राशि। तुला राशि के भाग्य भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आपके पंचम भाव में से शनि के साथ यह चंद्रमा त्रिकोण योग करने जा रहा है। आपके षष्ठ भाव में स्थित शुक्र के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग भी करने जा रहा है। महत्वपूर्ण दिन है आपके लिए। आज आपको कुछ अच्छे इंट्यूशंस आ सकते हैं। महत्वपूर्ण काम भी आप आज आपके आज आपके हो सकते हैं। भाग्य का पूरा का पूरा साथ मिलता हुआ नजर आएगा। अगर आप किसी के रिलेशनशिप में है या फिर नए रिलेशनशिप बनाना चाहते हो, दिन आपके लिए बहुत ही अच्छा और शुभ फलदायी साबित होगा। थोड़ा सा स्वास्थ्य के बारे में ध्यान देना आवश्यक होगा। दिन आपके लिए भाग्यदायी साबित होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है तुला राशि, वो है वृश्चिक राशि। वृश्चिक राशि के अष्टम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आपके चतुर्थ भाव में से शनि के साथ यह चंद्रमा त्रिकोण योग करने जा रहा है। आपके पंचम भाव में से शुक्र के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग करने जा रहा है। स्वास्थ्य के बारे में थोड़ा ध्यान देना आवश्यक होगा। आज के दिन इजी मनी मिलने की संभावना काफ़ी अच्छे बन रही है। आपके जो बड़े बुजुर्ग रहेंगे घर में, उनके साथ आप आज आपकी इंटरेक्शन काफ़ी अच्छी देखी जाएगी। लेकिन अगर आप किसी के रिलेशनशिप में हैं, छोटे मोटे बातों को लेकर तकरार हो सकती है, लेकिन दिन आपके लिए शुभ फलदायी साबित होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है धनु राशि। धनु राशि के सप्तम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आपके तृतीय भाव में से शनि के साथ यह चंद्रमा त्रिकोण योग करने जा रहा है। आपके चतुर्थ भाव में से शुक्र के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग करने जा रहा है। महत्वपूर्ण दिन है आपके लिए, खास करके अगर आप विवाहित हो तो आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके साथ कहीं बाहर घूमना फिरना हो सकता है। उनके साथ आपकी इंटरेक्शन काफ़ी अच्छी देखी जा सकती है। कई प्रकार के नए काम आज के दिन आप हाथ में ले सकते हो। उसी प्रकार घर के जो महिला वर्ग होंगे उनके साथ छोटे मोटे बातों को लेकर तकरार हो सकती है। दिन आपके लिए शुभ फलदायी साबित होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है मकर राशि। मकर राशि के षष्ठ भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के द्वितीय भाव में से शनि के साथ यह चंद्रमा त्रिकोण योग करने जा रहा है। आपके तृतीय भाव में से शुक्र के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग भी करने जा रहा है। महत्वपूर्ण दिन है आपके लिए, खास करके आज के दिन स्वास्थ्य के बारे में थोड़ा ध्यान देना होगा। महत्वपूर्ण इन्वेस्टमेंट आज के दिन हो सकती है। किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण काम या फिर निर्णय आज के दिन नहीं लेना। दिन आपके लिए अशुभ फलदायी साबित होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है कुंभ राशि। कुंभ राशि के पंचम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के राशि में से शनि के साथ यह चंद्रमा त्रिकोण योग करने जा रहा है। आपके द्वितीय भाव में से शुक्र के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग करने जा रहा है। काफी महत्वपूर्ण दिन है आपके लिए। अगर आप किसी के रिलेशनशिप में हैं तो आप दोनों में जो हार्मनी है वो बहुत ही अच्छी देखी जाएगी। अगर नई रिलेशनशिप बनाना चाहते हो तो भी आज का जो दिन है शुभ फलदायी साबित होगा। आज के दिन आपके जो खर्चे रहेंगे, स्पेंडिंग रहेंगे, उस पर थोड़ा कंट्रोल करना आवश्यक होगा। दिन आपके लिए शुभ फलदायी साबित होगा।
इसके बाद की जो राशि है वो है मीन राशि। मीन राशि के चतुर्थ भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के व्यय भाव में से शनि के साथ यह चंद्रमा त्रिकोण योग करने जा रहा है। आप ही के राशि में से शुक्र के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग करने जा रहा है। आज का जो दिन है, घर के जो लोग हैं उनके साथ आपकी इंटरेक्शन काफ़ी अच्छी देखी जाएगी। आज के दिन आप घर पर रहना पसंद करो, करोगे, आराम करना पसंद करोगे और वह आराम आपको मिलेगा भी। घर आज आपको थोड़ा सा स्वयं के स्वास्थ्य के बारे में ध्यान देना होगा। दिन आपके लिए शुभ फलदायी साबित होगा। तो दोस्तों, ये था दिनांक 14 अप्रैल 2024 का संपूर्ण राशिफल। आपको राशिफल कैसे लगा, आपने किस प्रकार से अनुभव किया, नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट करना और अपना जो चैनल है Brahmandsiddhi Astro, इसे भी लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करना। धन्यवाद।